नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rasoi Seema ki में। आज Rasoi Seema ki में बन रहा है फलारी नाश्ता। फलारी नाश्ता बनाने से पहले आप सभी को मेरी तरफ से नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए तो फिर नवरात्रि शुरू हो गए हैं तो फलारी नाश्ता बना ही लेते हैं। ये फलारी नाश्ता बनाने के लिए मैंने एक कप समा के चावल लिए हैं। इस फलारी नाश्ते की खास बात यह है, इसे हम सिर्फ दो चीज़ों से बनाएंगे। और इन चावलों को मैंने बढ़िया से कपड़े से पोंछ के ले लिया है। चलिए तो अब इसका हम आटा बना लेते हैं। अब एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें हम सारे चावलों को ट्रांसफ़र करेंगे और एक बिल्कुल पतला आटा बना के तैयार करेंगे इनका। चलिए तो फिर मैंने बढ़िया से चावलों को पीस लिया है और ये देखिए बिल्कुल पतला आटा बना है, जैसा हमें चाहिए बिल्कुल वैसा ही आटा बना है इनका। आटे को एक प्लेट में निकालेंगे और इसको हम ठंडा कर लेंगे थोड़ी देर के लिए, जब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। गर्मा गर्म आटे से हम तुरंत रेसिपी नहीं बनाएंगे, थोड़ा इसे ठंडा होने देंगे, उसके बाद में ही बनाएंगे। इस आटे को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, एक से डेढ़ महीने तक एयर टाइट कंटेनर में रख के और स्टोर कर सकते हैं इसको। चलिए तो फिर बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला फलारी नाश्ता बना लेते हैं। इस फलारी नाश्ते को बनाने के लिए मैंने दो बॉयल आलू लिए हैं। इनको मैंने एक घंटे पहले बॉयल करके ठंडा होने के लिए रख दिया था। आलू को मैंने छील लिया है। अब इसको हम एक ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो पतले वाले ग्रेटर से हम दोनों आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। वैसे इन आलूओं को हम पटेटो मैशर से मैश भी कर सकते हैं, लेकिन जो रिजल्ट हमें इन्हें ग्रेट करने से मिलता है ना नाश्ता का, वो हमें पटेटो मैशर से मैश करने से नहीं मिलता। इसलिए आप जब भी बनाएं ना तो पटेटो मैशर से मैश ना करके और आप ग्रेटर से ग्रेट करके ही बनाएं इस नाश्ते को। दोनों आलूओं को मैंने बढ़िया से ग्रेट करके एक बड़े मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। चलिए तो अब इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे। तो ये मैंने एक छोटा चम्मच अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट लिया है, इसको डाल देंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें भुने जीरे का पाउडर डालेंगे। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप फलार में खाएं तो डालें, नहीं तो स्किप कर दें इसको। आधा छोटा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अब जो हमने आटा बना के रखा था ना समा के चावल का, उसी को डाल देंगे। तो अभी इसमें मैं चार चम्मच भर भर के आटा डाल रही हूँ। इस आटे को हम आलूओं में अच्छे से मिलाएंगे और अगर हमें ज़रूरत लगेगी ना तो फिर हम और आटे का इस्तेमाल करेंगे। इस समा के चावल की रेसिपी को आप एक बार बनाकर ज़रूर देखना मेरे कहने पर, और फिर अगर आपको अच्छी लगे तो बार बार बनाना। मेरी वीडियो को लाइक करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी और आपकी कैसी बनी। ये देखिए मैंने मिक्स को अच्छे से मिलाया ना तो सारा आटा मिल गया, लेकिन फिर भी मुझे थोड़ा गीला लग रहा है तो मैं इसमें दो चम्मच आटा और डाल रही हूँ, वो ही भर भर के। आटा हमने अभी इसलिए डाल दिया क्योंकि हम इसे थोड़ा सेट होने के लिए रखेंगे ना तो ये और गीला सा हो जाएगा, इसलिए हम इसे अभी थोड़ा टाइट सा डो लगा के रखेंगे इसका। ये देखिए तो मैंने बढ़िया से इसका डो लगा लिया है। अब इसको हम 10 मिनट सेट होने के लिए रख देंगे। चलिए तो 10 मिनट करीब हो गए हैं, डो बढ़िया से सेट हो गया है। तो थोड़ा सा घी हाथों पर लेंगे और डो को हम थोड़ा चिकना सा कर लेंगे।
ये देखिए कितना अच्छा हमारा डो बना है और अगर आपका थोड़ा बहुत गीला हो जाए ना तो आप यहीं पे थोड़ा सा आटा मिला लें। अब इसका हम nasta बना लेंगे तो उससे पहले हम थोड़ा सा चकले पर घी लगाएँगे। डो को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। अब इसका एक पोर्शन लेंगे और दूसरे को साइड में रखेंगे और इसका हम लंबा सा रोल बना लेंगे, जैसे हम पूड़ियाँ बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके का लंबा रोल बना लेंगे। ये देखिए रोल को हम इतना ही पतला रखेंगे। अब इसके snacks काटेंगे हम। एक चाकू लिया है मैंने, उसे घी से ग्रीस कर लिया है। अब इसके हम आधा इंच के बराबर छोटे छोटे पीसेस काट लेंगे। सारे पीसेस को एक साथ काट लेंगे, बाद में इनको हम थोड़ा सा डिजाइन देंगे। मैंने सारे पीसेस को बढ़िया से काट लिया है। अब थोड़ा इनको डिजाइन देंगे तो एक पीस लेंगे और थोड़ा सा इसको गोल कर लेंगे और इसको हल्के हाथ से ऊपर से थोड़ा सा दबा देंगे। अब इसको थोड़ा सा डिजाइन देंगे तो मैंने एक फॉग लिया है, इसको भी घी से ग्रीस कर लिया है। बस अब करना कुछ नहीं है, थोड़ा सा हमें इस फॉग को इस पर रखना है और दबा देना है। और ये देखिए कितनी अच्छी सी डिजाइन हमारे snacks में आ गई है। एक प्लेट लेंगे, उसमें सारे snacks बनाते जाएँगे और रखते जाएँगे। तो चलिए मैं एक और आपको बनाकर दिखाती हूँ। पहले वाला मैंने आपको चकले पर बनाकर दिखाया था और ये देखिए हाथ पर भी बिल्कुल आसानी से बन जाता है ये। आप तो आपके हिसाब से जो तरीका आपको अच्छा लगे उस हिसाब से बना लें। आप तो हाथ पे बनाएँ या चकले पे, जिस तरीके से आपको अच्छा लगे उस तरीके से बना लें। ऐसे ही हम सारे snacks बनाएँगे, जितने एक बैच में फ्राई होंगे उतने बना लेंगे और दूसरे जब तक फ्राई होंगे तब तक बना लेंगे। एक बैच तलने के लिए snacks तैयार हैं और इन्हें आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने घी लिया है। आप इनको फ्राई ऑयल में भी कर सकते हैं, जो आप खाते हो, मूंगफली का खाते हो और कोई सा भी आप खाते हो उसमें कर लें। घी बढ़िया से गर्म हो गया है। अब एक एक करके हम जितने इसमें snacks आएँगे उतने डाल देंगे। घी को हम जैसे पूड़ियाँ फ्राई करते हैं ना, उतना ही गर्म रखा है, इससे ज़्यादा नहीं रखा। अगर ज़्यादा करते ना तो ये ऊपर से तो पक जाते, लेकिन अंदर से कच्चा रह जाते। बढ़िया से मैंने सारे snacks को डाल दिया है। अब इनको दो मिनट तक हम बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। दो मिनट हो गए हैं इनको फ्राई होते हुए और ये देखिए घी में बबल्स भी थोड़े कम हो गए हैं, तो इनको अब हम पलट लेंगे। दूसरी साइड से भी पलट कर हम इनको एक से डेढ़ मिनट फ्राई और करेंगे। एक से डेढ़ मिनट करीब हो गए हैं इनको फ्राई होते हुए और ये देखिए इन पर कितना अच्छा कलर आया है। तो बस इनको अब हम यहीं पे निकाल लेंगे। अब एक दूसरी करची लेंगे, उसमें सारे snacks को निकाल देंगे। जो एक्स्ट्रा घी होगा ना वो वापस कढ़ाई में आ जाए इसलिए। ये देखिए हमारे snacks देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं, उससे कई ज़्यादा अच्छे खाने में लगते हैं। चलिए तो फिर मैंने एक बैच फ्राई कर लिया है, ऐसे ही हम एक बैच और फ्राई कर लेंगे। वही सेम प्रोसेस से एक एक करके अच्छे से snacks को डालेंगे, फ्राई करेंगे और निकाल लेंगे इनको। घी को भी हम उतना ही गर्म रखेंगे जितना हमने पहले रखा था, पूड़ियों को तलते हैं ना उसी तरीके से। दूसरा वाला बैच भी बढ़िया से फ्राई हो गया है तो इसको निकाल लेंगे अब। ये देखिए दो बड़े साइज के आलू थे और पाँच से छः चम्मच मैंने समा का चावल का आटा लिया था, उससे कितना सारा nasta बना है। चलिए तो इसको सर्व कर लेते हैं और मैं इसकी आवाज़ सुनाऊँगी आपको, ये बाहर से कितना क्रिस्पी और अंदर से कितना सॉफ्ट है।
आवाज़ तो आपने सुन ही ली होगी। चलिए अब तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है ये। मैंने फलारी चटनी और दही के साथ इस नाश्ते को सर्व किया है। अगर आपको मेरे समा के चावल और आलू से बनी रेसिपी पसंद आए ना तो आप इन्हीं नवरात्रों इसे ज़रूर बनाना। फिर अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you.